पिछली जो वीडियो थी गाइस उसके अंदर हमने देखी थी इसकी पीसीबी और उन पीसीबियों को देख के काफ़ी सारे बंदों के ऑर्डर भी आए पड़े हैं और काफ़ी सारे बंदे इस चीज़ का भी वेट कर रहे थे कि कब इसका कंप्लीट Driver Board की वीडियो आएगी। तो फाइनली आपके लिए आ चुकी है कंप्लीट Driver Board की वीडियो। ये है अपना एक ढाई हज़ार वोल्ट का Driver Board जो कि Amplifier में आप छोटी सी छोटी जगह पे भी एडजस्ट इसको कर सकते हो, जिसका फ़ायदा ये होगा कि जो अपनी एक्सपेंडेबल होती है या फिर जिसको हम मदरबोर्ड बोल, बोल सकते हैं, उसके अंदर जो ट्रांजिस्टर की क्वांटिटी होती है उसको आप इंक्रीज कर सकते हो। तो जो अपनी कैबिनेट होती है, बड़े वाली कैबिनेट जैसे सी ए ट्वेंटी वगैरह की जो कैबिनेट होती है डबल जोन के अंदर जो होती है, उनके अंदर जो लेंथ होती है वो लगभग लगभग एक फुट के आसपास होती है मेरे हिसाब से, बारह इंच के करीब, ठीक है। तो उसके अंदर क्या होता है कि उसके अंदर ज़्यादा से ज़्यादा बारह पेयर के आसपास लगते हैं ट्रांजिस्टर के, लेकिन इस Driver Board को आप लगाते हो तो आपकी जो स्पेस है वो काफ़ी बच जाती है, जिससे इसको आप कहीं भी एडजस्ट कर सकते हो, साइड में लगा सकते हो, बैक साइड में लगा सकते हो, या फिर कहीं भी इसको छोटी सी छोटी जगह पे भी इसको एडजस्ट आप कर सकते हो, ठीक है। जिससे कि जो आपका एक्सपेंडेबल है या जो मदरबोर्ड है उसके अंदर आप और ज़्यादा ट्रांजिस्टर ऐड कर सकते हो। ये काफ़ी एक बेनिफिट वाली बात हो गई आपको, क्योंकि जब ट्रांजिस्टर की क्वांटिटी ज़्यादा होती है तो फिर उसके अंदर जो हीटिंग इशू है वो कम आते हैं। और फिर ये जो Driver Board है ये तो वैसे भी एक सौ बीस जीरो एक सौ बीस वोल्ट पे चलने वाला है, डीसी वोल्ट की मैं बात कर रहा हूँ। जैसे नॉर्मल जो Driver Board होते हैं या Amplifier बोर्ड होते हैं वो अपने चलते हैं ninety five zero ninety five maximum, सौ सौ जीरो सौ तक चल जाते हैं मैक्सिमम, लेकिन उनके अंदर भी थोड़ी बहुत इशू आते हैं। लेकिन इसको मॉडिफाई करके इस तरीके से बनाया गया है कि ये एक सौ बीस जीरो एक सौ बीस प्लस माइनस पे आसानी से चलता है और इसका जो पंच है वो काफ़ी तगड़ा है, तो इसको आप एक अच्छे यूज में ले सकते हैं, ठीक है। और जैसे कनेक्शंस वगैरह की मैं अगर मैं बात करता हूँ तो इनके जो Driver Board वगैरह होते हैं, जो आ, इनके जो कनेक्शन हैं वो लगभग लगभग सेम ही होते हैं। जो अपना पिछला Driver Board था उसके जो कनेक्शन थे वो लगभग लगभग सेम ही है, उसी के हिसाब के हैं। तो यहाँ पे ग्राउंड लिखा हुआ है, वी सी सी प्लस लिखा हुआ है, बी प्लस है, ठीक है, स्पीकर आउट और डबल ई लिखा हुआ है, यहाँ पे बी माइनस है, वी सी सी माइनस है, तो लगभग लगभग वही है, सेम टू सेम, ठीक है। लेकिन इसके अंदर यहाँ पे हम हमने अब की बार जो थिम्बल होते हैं वो नहीं लगाए हैं, क्योंकि इनका जो साइज़ है वो काफ़ी छोटा है और जो थिम्बल का जो साइज़ है वो थोड़ा सा बड़ा होता है, तो इसलिए आप यहाँ पे डायरेक्ट सीधा सोल्डर कर सकते हो अपनी वायर्स को। और इसका जो साइज़ है वो काफ़ी छोटा है पीसीबी का, तो इसलिए इसके अंदर जो थिम्बल वगैरह हैं वो नहीं लग सकते, आपको डायरेक्ट यहाँ पे सोल्डरिंग करनी पड़ेगी। तो इसके मैं रेट की अगर मैं बात करता हूँ, इसका जो रेट है वो है साढ़े सात सौ रुपये। आप कहीं भी इसको मंगवा सकते हो, ऑल ओवर इंडिया अपना माल जाता है। और एक चीज़ ये भी है कि भाई मैं Whatsapp पे अभी ज़्यादातर रिप्लाई नहीं कर पा रहा हूँ, ना किसी की कॉल रिसीव कर पा रहा हूँ, क्योंकि वर्कलोड काफ़ी ज़्यादा है। क्योंकि अभी जो पिछली वीडियोज आई है उनमें आपने देखा ही होगा कि जो प्रोडक्ट है वो मैंने काफ़ी बढ़ा दिए हैं, अलग अलग तरीके के काफ़ी प्रोडक्ट अपने पास आ गए हैं, तो उनको बनाने के लिए भी बंदे चाहिए होते हैं। तो अभी मतलब बंदे अपने पास ज़्यादा हैं नहीं, तो अभी टीम हमने बिल्ड कर ली है धीरे धीरे करके। तो प्रोडक्ट तो देखो अपने हैं ही जेन्युइन, तो अभी जो सर्विसेज हैं कि भाई जिन लोगों को जल्दी जल्दी माल चाहिए होता है तो उनके लिए मैं काम कर रहा हूँ और वो काम लगभग लगभग कंप्लीट भी हो गया है। तो फाइनली इसके लिए आप ऑर्डर कर सकते हैं, जिसको भी करना है, जिसको ये Driver Board चाहिए। साढ़े सात सौ रुपये इसका रेट है। तो फटाफट से नंबर उठा लो डिस्क्रिप्शन से और मेरे को मैसेज कर लो, ठीक है गाइस। तो जिसको क्वांटिटी में चाहिए वो भी मेरे को कांटेक्ट कर लेना भाई, ठीक है। तो मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में गाइस, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।